आज का ये एपिसोड समर्पित है उन बड़े लोगों के नाम जिनकी हर छोटी समस्या एक नई मीटिंग को जन देती है को जन्यां चोत्रों कि पड़े विर्केश्ट कि नाम एक जो झाय का ये है ये स्वफित वा करते था है और का का ये निखाल दिया है अच्छा तो उनकी जगा फिर अब ये मिस्टर गंगाराम अच्छा गंगाराम ये अंदर है हां अंदर ही अंदर ही अधिए सर ये दो केसेज हैं एक तो लेबर की दिमांज के बारे में और दूसरा सर स्टोर से कुछ मतीरियल चोरी हुआ उसके बारे में मीटिंग बुला लो सब कमेटी बिठा लो मीटिंग बुला लो सब कमेटी बिठा लो थेंकी सर ये क्या आपने तो एमडी की जगा तोदा रखा हूँ अंदर भाई अगर अम दस हजार पनका पर एमडी रखें फैसला उसने भी आई करना मीटिंग बुला लो सब कमेटी बिठ आपनी सकती statements, प्लाइटराइटर में आपकर सिंखता इजय दाल आपा Аलान आपकर में क्याति हौःटर, खरी बरॉस्टार, आपर आपेछरimana bib?. भल और, और, जोल ख़स्टार, भल ख़स्टार र सबस्सा परिप के देत 온ता दोर. में रहा बहां, नहीं है और , कहा हम? Sir SDM सहाब meeting में गए है traverse DC's office? सहाब अथे है? नहीं? कहा? Sir DC सहाब मीटिंग में गए है Kamal a half a meeting में गया मुझे लगता सारदे एस सा Duty meeting कर रहा इस प्रह अपनी meeting केलीई time ही नहीं मिलेगा सर हम तो पिछले बीस दिनों से सभी ऑफिसर्स को रोज कॉन्टेक करते हैं अब कोई डेट किसी को सूट नहीं करती तो कोई किसी को लेकिन हमें उको से ओर रहे हुए महीने में एक मीटिंग डिस्टिक अड्मिनिस्टेशन के साथ जुरूर होनी चाहिए हम क्या दरे ठीक है सर मैं आदे घंटे तक फिर सब नंबर स्ट्राइक करते हूँ अब क्या प्रदा ग्यारा बजे हमने प्लानिंग की मीटिंग रखी हुई है दे आप खुंचरामजी आप उन इंपर्टन फाईलों की लिस्ट त्यार होगी है जिनने पिछले महीने चुहे कुतर गय थे ओके सर स्ञट शवयक्तु कुक्तर एं। आप प्रेजर क्युक्त करते हैं में अब पचले महीने चुहे कुतर गयए थे जिनने पिछले महीने चुहे को उतर गया थे अभी जी लिस्ट अभी तक तैयार नहीं हुई भी साब ने बोल लिस्ट अपने साथ लेकर मीटिंग में जाना है गुपता जी बाई गॉड मेरे पास तो पहनी नहीं है मैंने दस दिन पहले रिकोजिशन दे थी तारा चंद को और बाई गॉड तीन रिमाइंडर भी दे चुका हूँ क्या आप बच्चों वाली बात कर रहे हो खुश्राम जी आप लिस्ट बनाने के लिए अपना परस्नेल पर यूज नहीं कर सकते देखे गुपता जी बात असूल की है जब आफिस हमें यूज करने के लिए पैन देता है तो हम क्यों नहीं इस्तेमाल करें भाई ये असूल की बात आप जाकर साहब को समझाईए वो आपको बला रहे है चाहिए न वो आपकी बेट कर रहे है तो पैजी रिलैक्स जा रहा ह हूं मैं बड़े अक्सोस की बात है कि जिन 40 फाइलों को कुतरने में चुहों ने एक दिन लगाया तुम दस दिन में उन फाइलों की लिस्त कहार ने करते है तुम्हारे से तो चुहें गारा एफिशेंट है और मुझे लिस्त बनाने के लिए पैन चाहिए था जी अगर तु पिछले छे मीने में किस किस मुलाजमने कितने कितने पैन इसुग रवाए और मिस यूज़ ऑफिशल स्टेशनेर पर एक स्पेशल मीटिंग रखवाईए तुम्हारे से जी बैठे है जी बात किजिए सर आपकी वाइप का फोन हाँ क्या है तुमीज से बात करो मैं आपकी बी-बी बोल रही हूं इसे पहले मैं अपने स्वाडी उनेट से बात करना था एक मिनित तर आप जाईए मैं बात में बलाता हूं हां चलें आप भी हां वो दरा टोन बंदलने में देर लगती है ना आप अपना पेन निकालिये और एक डेट लिखिये हां बताइए साथ तारिको दिल्ली में मेरी मौसी की लड़की की शादी है अच्छा अच्छा फिक्स होगी है हाँ कार्ड अभी आया है आप ऐसे करना साथ तारिको दिल्ली में अपनी कोई मीटिंग रख लेना साथ तारिको हाँ रखवा लूगा, no problem, रखवा लूगा ओके, bye और साथ अच्छा, अच्छा अच्छा, अच्छा बड़ी पेर करती है मैं तो सोच वी अपनी बर्तन साफ करने वाली बगल ही दो क्योँ, क्या वो बर्तन ठीक से नहीं करती है बर्तन तो बहुत बड़िया साफ करती है लेकिन मौले की दूसरी ओरतों के कोई बात ही नहीं करती उसके पास कोई ख़बर ही नहीं होती बैट रैम मेरी लगी मेरी बरतन वाली तो हर एक खर की ख़बर रखती है अच्छा, कितने पैसे लेती है वो 90 रुपए, 40 बरतनों के और 50 चुगलियों के फिर तो ठीक है कल वो बता रही थी, ये तनेजा है न अपने पडोसी उसका किसी भी वक्त डैवोर्स हो सकता है अच्छा, देखने में तो बड़ा शरीफ लगता है देखने में ही भूला बाला लगता है वैसी उसका चक्कर है अपनी स्टैनों के साथ अच्छा रोज आठ-ठाट बज़े दफ्तर से खराता है और सुपह भी चल्दी चला जाता है लेकिन जब वो घर देर से आता था तो मिसस तनेजाने कभी पूछा ने पूछती थी बैचारी कह देता, आफिस में ज़रूरी मीटिंग है मीटिंग्स? मीटिंग्स तो इनकी भी बहुत होती रहती है तू भी ध्यान लखियो ये मीटिंग्स कईबर बड़ी खतरनाग होती है लेकिन ध्यान क्या? अब मैं दफ्तर दोड़ना जा सकते हूं इनके साथ ध्यान का मतलब है कि पूछती रहा कर किस चीज की मीटिंग है, किस की साथ है, कहा है वगयरा वगयरा आइडिया हो जाता है कि मीटिंग जैनून है या फ्रॉड अब तक ब्रेट्पास नहीं गारा है इतनी देर होगी लगा रहे हूं, अब तो आठी बजे, दफ्तर ता आपका नौ बजे लगता है मेरी बहुत दूरी मीटिंग है, मैंने अभी जाकर टेपर उगरा त्यार करने है मीटिंग? वैसे आपकी मीटिंग है किस चीज के बारे में? मीटिंग है, दफ्तर की मीटिंग है तो मैं कुछ सा कह रही हूं कि आपकी परसनल मीटिंग है? मैं तो ये पूछ रही हूं कि मीटिंग क्यों हो रही है? कुमाला, दफ्तर है भाई? मैं वहां का बॉस हूँ मेरा काम है मीटिंग्स करवाना, मीटिंग्स एटेंड करना कोई भी अफसर दिन में कितनी मीटिंग्स एटेंड करता है इससे उसके स्टेटस का फ़ता चलता है वो तो ठीक है, लेकिन मीटिंग की कोई वज़े तो होनी चाहिए वज़े है, वज़े तो बुठी ही है वही तो मैं पूछ रही हूं वो, ऐसा है कि दफ्तर में चुहों ने बहुत सी फाइलें कुतर दी है उसके बारे में हमने एक मीटिंग रखी हुई है चुहों ने फाइलें कुतर दी? ये सोचना तुम्हारा गाम नहीं इसलिए हमने मीटिंग रखवाई है वो, गाड़ी आगी मन चलता हूँ और ब्रेकफ़स्ट? नहीं न, ब्रेकफ़स्ट का तरिमीरा ये कार में गड़की कौन है? कौन है? ये तो लीता है, मेरी सेक्रेटरी तुम मिली तो ही है इसे ये तुम्हारे साथ तुम्हारे गाड़ी मैं कैसे? वो आज इसके पास conveyance नहीं थी, इसे problem थी, तो मेरे साथ मैंने कहाँ चले जाएगी, okay, bye हलो, हाई प्रीटी, हाँ, अच्छा, क्या, गाड़ी में उनके साथ सेकरेटी थी इसी बात का तो मुझे शक है, इससे पहले कभी उनके साथ नहीं जाती थी तुने पूछा नहीं, कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं पूछा था, पता नहीं कहरे था कुछ फाइलों को चूहे, कुतर गये हैं, उसी के बारे में कोई meeting है फाइलों को चूहे? भई, मुझे तो कुछ गड़बर लगती है गड़बर तो मुझे भी लग रही है देख, तु ऐसा कर, ओफिस में फोन कर और पूछ की ऐसी कोई meeting है या नहीं मैं दफ्तर फोन करते अच्छी लगूंगे तु ये कहना ही नहीं कि तु बीती बोल रही है कहना कि एक प्रेस रिपोर्टर हूँ और चूहों वाले केस की बारे में पता लगाना है ओके? सर, खुशी राम ने अभी तक उन फाइलों के लिस्ट नहीं बनाई जिने चूहे कुतर गए थे बड़ा नापरवाद मिया, मैं अभी उसे सिस्पेंट करता हूँ अबैठिम, डिक्टेशन ले हाँ ठीक है अप लिखें डियर खुशी राम डियर सर, डियर खुशी राम मैं रखिल डियर ने ओना जाये आखि रहम उसे सिस्पेंट कर रहे है तो अप लिखें We are pleased to inform you that you are hereby suspended with immediate effect तूर्वह प्लीस्ट इंफार्मियू की जगह पिस सॉरी इंफॉर्मियू नहीं होना चाहिए यह राइट तुम्हें सुस्पेंशन लेटर्स अइप करने का का तजरुरुबा है यहाँ आने से पहले मैं छे दफ्तों से सस्पेंशन हो चुकी हूँ फिर तो तुम्हारे पास कोई ना कोई पुराना सस्पेंशन लेटर भी पड़ा होगा कोई ना कोई क्यों सर्, मेरे पस तो सारे पड़े है ठीक है फिर आप उन्हें देखे टाइप कर लाएं, मैं साइन कर दूँगा रइच सर् और सुने, ये बात किसी को पता नहीं चलने चाहिए कमाल है सर, मैं ये थोड़े ना किसी को बताऊंगी कि आपको सस्पेंशन लेटर भी टिक्टेट नहीं कमाना आता मैं वो बात नहीं कर रहा, मैं तो ये कह रहा हूँ कि चुहों वाले इंसिडेंट का बाहर किसी को पता नहीं चलना चाहिए ठीक है सर वरना अखवार में च्छपके तो फजूल बदनामी होगी हाँ सर, अखवार वाले तो फिर खवर को और भी नमक मिर्च लगा कर छापते हैं बल्कि किसी अखवार वाले का फोन है तो कहतना कि मैं चुटी पर हूँ ठीक है सर जी एलाल जी एलाल हाँ जी मैडम मैं जरा अपने बाल ठीक करवाने जा रही हूँ हाँ तब तक तुम यही बाहर बैठे रहना और फोन का ख्याल रखना जी अगर किसी प्रेस रिपोर्टर का फोन हो तो कह देना सहाब चुटी पर है और हाँ और चुहों बात भी किसी को नहीं बतानी है मैडम आप कह रही हैं तो नहीं बताऊंगा वरना ऐसी बातें पचानी ज़रा मुश्किल होती है तो कि ट्राई हालो इस ट्री एट ट्री नाइन पॉर सेवन हाँ जी बोलिये देखिए मैं प्रेस रिपोर्टर बोल रही हूँ प्रेस रिपोर्टर हाँ जी बोलिये मुझे पता चला है कि आपके दफ्तर की कुछ इंपोर्टन्ट फाइलें चुहे कुतर गए जी नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है हमारे दफ्तर में तो फाइलों का खास ख्याल रखा जाता है ये वही दफ्तर है ना जहां मैं पी एंजी आलाल और एमडी साब कहा है जी वो तो चुटी पे गए है और मिस रीटा कहा है जी वो भी कहीं बाहर गई है अच्छा तो सुबह मुझ से जूट बोल रहे थे मुझे धोका दे रहे थे मैं इस घर में एक मिनिट भी नहीं रहूंगी से रहा में पता चला है कि आपकी वीवी घर चोड़कर चली गई है सर ये सच है हाँ नराज होके कुछ दिनों के लिए माई के गई है सर फिर तो आज पार्टी हो जाए क्योंकि अपनी दफ्तर की तो प्रंपरा है ना सर कि जिसकी वीवी रूट कर माई के जाए वो टीट जरूर देता है टीट भी देता है हाई टीट की कहवाद है हाँ जी अंकल वो रिष्टदार में तुमारा घर पे होगी ये दफ्तर है हाँ जी साब ऐसे करो कि टीन चर कप चाहे ले क्या हो और साथ में कचौरी और समोसे बगारा भी देख लेना दफ्तर के लिए अपने काम के लिए हमेशा मीटिंगे करते रहना और इस दुरान अगर हमारे बीवी बच्चे भी हमें छोड़के चले जाएं हमें घबराना नहीं चाहिए बिलकल सर और आपको याद होगा कि आज की मीटिंग हमने इसलिए बुलाई है कि उन फाईलों का क्या करना है जिनने फिछले महीने चुए कुटर गए थे सर अग्छ एक्चुली सारी गलती खुशी राम की थी वो सब वी आईपी कैसी इस थे और खुशी राम ने वो फाईज आम फाईज समय रख दी और आम फाइस में तो आपको मालू है सर चूहे आम घूमते हैं एक तो अपने ठेश के चूहे बड़े आना जुकिटेड हैं वी आईपीज की फाइलों को पेचानते ही नहीं सर हमें इन चूहों का भी कोहिना की पर्मानेंट इलाज करना चाहिए हम ऐसे करते हैं कि मिस्टर जैन की और आपकी एक सब कमेटी बना देते हैं आप मार कर स्टेडी करिए कि वहाँ चूहे पगड़ने के कौन-कौन से यह अंतरुपलब्द है और एक महीने के अंदर नदर अपनी रिपोर्ट दे सर ये चूहों के पिंचरे खरीद ले भी हैं? नए उसके लिए हम में एक अलग सब कमेटी बनाएंगे आप चाहे सो कमेटियां बनाएं चाहे 200 सब कमेटियां मुझे क्या? मुझे ये पता कि 6 महीने होगे मुझे स्टील का गुटर अपलाई कि यह हूए चौधरी साब अब मुझे पर क्यों गुशा हो रहे हैं मैंने तो आपका केस भेजा था उपर साब ने लिख दिया कि पहले उन फाइलों का निप्तारा किया जाए जिने चुहे कुतर गये हैं अहां तो ठीक है आप मेरी फाइल मुझे बापस कर दे चौधरी साब, तीन कमरे भरे पड़े हैं पैंडिंग फाइल से अब पता नहीं कहां मिक्सप होगी होगी कुछ भी हो बेटी, तुझे चोटी-चोटी बातों के घर नहीं छोड़ना चाहिए लेकिन क्यों? बेटी, बार-बार घर चोड़ने से घर चोड़ने की वैल्यू खत्म हो जाती है ममा उन्होने जान बुझ के मेरे से जूट बोला मेरे सामने उस रीदा के साथ बैठके कार में गए और उस दिन उनकी कोई मीटिंग भी नहीं थी अरे बेटी, ये उनके तरीके होते हैं जान हूच के चिड़ाने के तुम्हें ऐसी बातों में कभी नहीं आना चाहिए लेकिन ममा शक तो हो ही जाता है ना अच्छा अच्छा गवरा नहीं मैं दफ्तर से सारी बात का पता निकला लूँगी कि वहाँ कोई मीटिंग होती भी है जर नहीं सर मैं जितनी बार आपसे मिलना हैं वो आपकी कोलों को मीटिंग चल रही होती है और आज अगर आप मिल गए है तो फाइल नहीं मिल रही सर क्या करें भाई अंदर फाइलों के धेर लगे हुए एक फाइल को हिलाएं तो सारी फाइले किरने का खत्रा है लेकिन हम क्या करें सर हमने बैंक से लोन लिया हुए मशीनरी लगा रख लिया है एविल इंटरस्क्स पढ़ रहे है और यहां स्कील का कोटा एलोटी नहीं हो रहा भाई भेजा तो है जियालाल को शायद धून लाए फाइल आप तब तक प्रात्ना करिए प्रात्ना में बड़ी शक्ती है मिस्टर चौधरी भागवान ने चाहा तो आपकी फाइल जरूर मिलेगी सर जियाला फाइले धून रहा था तो सारी फाइले उसके सरपार आन परी सर और वो भी खोश हो गया सर आप अम्बूलेंस के लिए फोन करें उसे होस्पिटल लेकर चले मैं आरा हो भी जी सर निस्टर चौधरी देखा आपने ये सब आपकी वज़ास हुआ है ना आप फाइल निकलाने की जल्दी करते ना ये एक्सिडेंट होता फटी साब ने अभी मेरे हाथ नहीं देखे चेरमेन को ऐसी शिकायत लगाऊंगा कि पता चल जागा फाइले कैसे जुड़ी जाती चेरमेन साब एक नड़ पिस सर चेरमेन साब का फोन बात कीजिए यह अपको किसी को आपने से स्पेंट कर दिया है यह हो गया आपके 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 अफिस में सर आप घबराएं ना हम आज ही एमर्जनसी मीटिंग कॉल करते हैं हर महीने आप लोग सेक्ड़ों मीटिंग करते हैं के रिजल्ट किसी का नहीं निकलता है का रिजल्ट तो रिजल्ट तो निकलता है यह सर शट अप मैं परसों आ रहा हूँ ओफिस इंक्वारी करने के लिए कि आप लोगों की मीटिंस का रजल्ट क्यों निकलता हैगा आप सारे केसे मेरे सामने पुट अप करेंगे हाँ मैंने दफ्तर से सब पता करवा लिया है और हो चुहों वाली बाग ने सच्ची है हाँ जिस पाल की किसी ने शिकायत किया है कि वो दफ्तर सारा दिन मीटिंगे करता रहता है चेरमें साथ खुद इसकीन को आरी के लिए आ रही है पर ममो मुझे गल्दी कैसे लगी अरे बेटी यकीन न हो तो खुद किसी दिन दफ्तर जाकर देख लेना कि वो कितना विज़ी आदमी है आज की मीटिंग हमने सर्फ इसलिए रखवाई है कि परसों जो चेरमें के साथ मीटिंग है उसकी तैयारी कैसे करनी है और किन किन चीज़ों का खास धियान रखना है सर चेरमें साथ परसों कितने वज़ी तक पहुंच जाएंगे परसों नहीं भी वो कल रात थाड़े आट वज़ी आ रहे है आपने रात के डिनर का और सुबा के ब्रेक्फास का अरेंजमेंट करना है ठीक है सर और सर वो जो कल मीटिंग के लिए चाय आएगी वो यहीं आफिस में बनवानी है या बाहर से मगवानी है गूट कॉस्चिन ऐसा करेंगे ही चाय तो हम यही बनवा लेंगे समोसे और गुलाब जाम बाहर से मगवा लेंगे अब मैं आपको ज़रा सिटिंग प्लान समझा दूँ यहां सेंटर में बैठेंगे चेर्मन साथ यहां मिस्टर जैन और उनके साथ मिस्टर होजा यहां गौतम जी होगे उनके साथ मैं यह जो चार आपको रेड पॉइंट दिखाई दे रहे हैं यहां हम रखेंगे गुलाब यमाद और यह जो चार ब्रूपॉइंट्स हैं यहां समोसे इन बिट्विन चाय रखी जा सकती है इस अब रिट्विन क्लियर लेकिन साथ मीटिंग का एजन्दा क्या होगा अजेंडा तो कल भी देख लेंगे लेकिन माइड इट समोसे कच्छे नहीं होना चाहिए मिस्टर गुपता आप मेरे साथ आई हम देखने की दक्तर में कौन-कौन सी फाइले फाग तुपड़ी हुई है कहीं चेर्में साथ फाइले देखने नहीं है ठीक चलिए मुझे समझ में आते कि आपने इसनी पुरानी फाइले रखी क्यों ही है सर्फा रिकॉर्ड से मिस्टर गुपता आपने पिछले दस साल से एक भी फाइल को खोल के देखा है सर मुझे अभी नौ साल ही हुए है खेर आप इंसा फाइलों के एक लिस्ट त्यार करें और जिस रिकॉर्ड की पिछले दस साल से कोई जूर्ट नहीं पड़ी उसे आप डिस्ट्रॉय कर दें जला दें रैट सर लेकिन अगर चेर्में साब ने कोई पराना रिकॉर्ड मंग वा लिया तो हां ये तो है सारी मैं लेट हो गया है गया पिछले हफते मेरी दाइन तांग का मसल पूल हो गया सर आज सुबा सुबा उसमें दर्द शुरू हो गया सर मसल दर्द के लिए मेरे पास एक बहुत बड़ीया देसी द्वाय सर सर अगर उसकी पेस्ट बनाके एक बार आप उसे मल लें आपको इतना रिलीश मिलेगा इतना रिलीश मिलेगा आपका दिल करेगा कि आपकी दूसरी टांग में दर्द और आप दवा लगाएं सर आपने कभी तेल में हल्दी गरम करके ट्राइग की है अच्छी मेरी मदर इनलाग को एक बार ऐसी प्राब्लम होगी दी सर और सर यहां रेल्वे कालोनी में प्रेमसी नाम का आदमी मालिश बहुत बढ़िया करता है सर वो कोई नस्द बाता है एक बार तो चीखें निकल जाती है लेकिन आराम आ जाता है मिशुपता आप मिनटेश हमेटिं कर रहे हैंना कर रहे है मैंदम मेरा का सबढ़ियर श्मेंशन का स्वाइब इस फरे देंडे में है ना है तो भई लेकिन देखो मिले क्या देजिए हमाम जह सुअ तो बेंड़ मेरा वुणा छीए ना थे हलता है आपको यकीन है Mr.Burti मीटिंग में खुद बैठे है उनी के साथ तो हमारे चेर मेंन साथ की मीटिंग है लोग खोदी देख लो यह मीटिंग ही तो है और तू के सोच रही है यह पिकनिक मना रहे हैं चल दर चल फुद रही है आप लोग चाय पीएगे? नो थैंक, हम चब गएगे ओके बाइस भगवान मुझे माफ करना मैंने सुनीता के बातों में आकर एक ऐसे देवतास हमान आदमी पर शक किया जो देश की उन्नती के लिए सारा देन से मीटिंग के कुछ नहीं करता सुरी सर, सर ये खास किसम का पिंजरे है सर सर इस पिंजरे से हमेटे टाइम सौ सो ग्राम के तीन चुहे पकर सकते हैं सर तो फिर आपने ये स्कीम इंप्लिमेंट क्यों नहीं कियागी? सर, हमारी सब कमेटी की उसे शब पढ़ गया कहीं ये पिंजरे मिस्यूज नहीं हो जाएं क्या मतलब? सर, उनका मतलब ये था कहीं स्ताफ मेंबर्स पिंजरे घर ना ले जाएं अपने परसनल चुहे पकड़ने के लिए तो फिर उसका आल्टरनेटिव क्या आएगा? सर, हम बिली रह सकते हैं बिली मिस्यूज नहीं हो सकती हाँ स्केम को बोरे नहीं आगे मिस्टर गुटता, आप मिनिटिंग रिकॉर्ड कर रहे हैं न? ये सर, गुट एक्स्कूजी मेटम मैटम जी मीटिंग और किपनी तर चलेगी? खत्म ही होने वाली है बस आपको क्या काम है? मैं प्रेस्ट रपोर्टर हूँ मीटिंग के बार में पता करना था कि क्या डिसिजन हो रहे है वह वेल, औरके लगता है मीटिंग ही खत्म हो गई कि इसकी मीटिंग की